हेलो फ्रेंट्स दू सब्सक्राइब एंड क्लिक ओन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वल्कम फ्रेंट्स अलफ दिन पर बिजी टुटोरियल में आज हम सीखेंगे कि किस तरीके से रिजनल सेटिंग या डिस्पले सेटिंग में हम चेंजिस करेंगे लाश्ट वीडियो में हम अपना इन्वेंट्री को खतम कर चुके हैं जो कि सिंपल ट्रांजेक्शन थी लाइक आप परचेस कर रहे हैं आइटम या सेल कर रहे हैं रिटर्न कर रहे हैं उससे पहले भी हम वाउचर एंट्री और प्रोफिट और लोस अकाउंट्स की जो पीडि देख पाएंगे दो बटन श्टार्टिंग में रिजिनल सेटिंग और डिस्पले सेटिंग सबसे पहले हम इनहीं दोनों चीजों के बारे में बात कर लेते हैं अगर आप रिज्णल सैटिंग पर जाते हैं तो रीजन वाइस जैसे अप वर्क करते हैं सब्सक्राइं या इं कि यहां पर ले लेते हैं डे मंध और इयर this के बाद एक जो प्शन आए गा डेट स्प्रेटर एड्मिह इंस कि आप डेट को कैसे देखना चाहता है हाइफ़ए के जरी देखना चाहते हैं या डॉस के जरीए देखना चाहते हैं वह आप डेक्षिंग zeit apply कर सकते हैं तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि हम dot के जरीए देखना चाहते हैं उसके बाद currency symbol rupees और इसके जो sub string होगी वो पैसा होगी इसी तरीके से अगर आप कहीं US base work कर रहे हैं और dollar dollar में cent आप किस तरीके से sub string में डाल सकते हैं तो यहाँ पर जो currency का font है रुपी फॉरेडियन वो इसलिए कि रुपीज का जोई symbol है वो इसी currency के font को automatically display करा देता है उसके बाद currency character आपको किस तरीके से देखना है वो आप यहाँ पर define करेंगे दन यहाँ पर format of display number किस format में आपको चाहते हैं US base चाहते हैं तो नीचे वाला आप ले सकते हैं और Indian base आप चाहते हैं तो उपर वाले amounts पे आप क्लिक कर सकते हैं अगर आपको अपने invoice में कोमा नहीं चाहिए आप उसको skip करना चाहते हैं तो इस command को आप yes कर दीजिए और अगर आप कोमा चाहते हैं अपने invoice के अंदर तो फिर यहाँ पर no set करे रखिए उसके बाद time format के अंदर आप किस तरीके से timing को set करना चाहते हैं 12 hour set करना चाहते हैं 24 hours के base पर set करना चाहते हैं वो आप यहाँ से set कर सकते हैं यह by default हमारी जो details हैं जब हमने company बनाई थी उसी के according यहाँ पर उठा लेगा तो यह सारी की सारी कुछ regional setting थी जिनके बारे में आपको पता लग चुका है कि किस तरीके से आपको format choose करना है currency अगर आप बदलना चाहें तो कैसे बदलेंगे वो हम currency chapter में देखने वाले हैं फिलाल तो यहाँ पर एक basic information आपको दे दिये कि किस तरीके से आप यहाँ से date format या अपना time format या date के अंदर जो separators हैं वो किस तरीके से use करेंगे उसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे display setting तो यहाँ पर जब आप display setting में कोई background image अगर देना चाह हैं in case तो यहाँ पर जैसे ही आप yes press करेंगे नीचे आपसे एक option पूछा जा रहा है कि आप किस file को यहाँ पर set करना चाहते हैं for example हम यहाँ पर यह flower वाली images को open कर देते हैं और apply कर देते हैं fit to screen yes करके अब जैसे ही हम ok press करके exit करेंगे इस features screen पर आप देख पाएंगे background में image set हो गई है या आप नहीं चाहते तो फिर आप display setting पर जाकर वापिस से उपर no press कर देंगे अगर आप अपने invoice में logo apply करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर yes करके अपने logo को भी यहाँ से set कर सकते हैं तो same procedure है जैसे हमने background image set करी थी आप चाहें तो इसको भी no press करके वापिस logo की image क को हटा सकते हैं तो आपने देखा कि किस तरीके से features के अंदर हमने regional setting और display setting के options को सीखा आने वाली वीडियो में हम और भी चीज़ी सीखेंगे busy tutorial को आप watch करते रही है अगर आपने channel को subscribe नहीं किया है तो channel को subscribe कर सकते हैं जिससे आने वाले वीडियो आपको मिलते रहें और कि किसी भी topics related आप अगर वीडियो चाहते हैं तो वह आप comment box में लिख सकते हैं मैं कोशिश करूँगा उसके पर PDF बनाकर आपको वीडियो देने की thank you for watching bye bye कर दो सकते हैं